दोस्तो आज आपके सामने है 2022 की न्यू लॉंच रॉयल एंफिल्ड हंटर 350 का टॉप मॉडल इस बाइक की तीनों मॉडल की डेटेल ओन रूड कीमत क्या है और यहाँ पर आपको रॉयल एंफिल्ड की ब्रांडिंग मिल जाती है साइड में आपको हंटर 350 की ब्रांडिंग मिल जाती है इसके साथ ही इस बाइक में आपको कंपनी की तरफ से क्या-क्या एसेसरीज देखने को मिलती है इन सभी की सभी एसेसरीज की डेटेल में कीमत क्या है सब कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए दोस्तो सबसे पहले सुरुआत करते हैं इस बाइक के सिल्वर शंप गार्ड से जिसको लोकल बासा में इंजन गार्ड भी बोलते है रोयल एंड फिल्ड की ब्रांडिंग मिल जाती है दो नट उपर में दो नट नीचे में मिल जाते है इसकी कीमत है 3100 रुपे मतलब की 3100 रुपे का ये आपको मिलता है और काफी हैवी बिल्ड क्वालिटी है इसकी ये मेटल का नहीं है ये है दोस्तो अलुमिनियम का और इंजन के नीचे की तरफ अगर आप इसको लगवा लेते हैं अब आपको काफी अच्छा रेट्रो लुक मिलता है और इंजन की जो है वो काफी अच्छे से प्रोटेक्शन हो जाती है दूल मिटी कीचर इंजन पर जमा नहीं होती है और ये है दोस्तो टिंट फ्लाइ स्क्रीन जिसको लोकल वासा में जो है वो विंड सील भी बोलते हैं चोटा सा और इसकी कीमत है 1750 रुपे 1700 रुपे की इसकी कीमत है और ये है सिल्वर कलर के LED टर्न इंडिकेटर इसमें आपको ब्लैक कलर के LED इंडिकेटर भी मिल जाते हैं कीमत की बात करें तो चार इंडिकेटर की कीमत है चार आर पांसो और पे मतलब की साड़े चार आर के आपको चार इंडिकेटर मिलते हैं जब आप आप uggल को वही नौर्मल हैलूजर्ट में लगा लेते हैं अगर आप इसको आगे में फ्रेंट में लगवा लेते हैं इनको आप coupler to coupler fit करा सकते हैं जिससे bike की warranty पर कोई भी प्रबाब नहीं पड़ता है तो पीछे का जो look है आप देख सकते हैं इंडिकेटर लगाने के बाद काफी premium लग रही है और ये है दोस्तो hunter 350 का black color का crash guard leg guard जो की royal end field की branding के साथ आता है कीमत की बात करें तो इस leg guard की कीमत है 3300 रपे जी हाँ अगर आप इसको install कराते हैं तो इसके लिए आपको 3300 रपे pay करने पड़ेंगे यहाँ पर एक rod दी गई है जो की अंदर में engine के side में यहाँ पर डाली जाती है जिससे यह fit हो जाता है नीचे की side से और उपर की side से यहाँ पर आपको 2 nut bolt मिल जाते हैं जिसको आप आसानी से भी install करा सकते हैं यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का view मिलता है अगर आप इसको fit करा लेते हैं तो bike में इसमें आपको दूसरा compact guard भी मिलता है जो आपको 2950 रुपे की कीमत का मिल जाता है तो अभी हम बात करते हैं Royal Enfield Hunter 350 की black custom seat के बारे में जिसके side में देखेंगे तो यहाँ पर red color की stitching आगे की side में चारों तरफ दी गई है rider वाली position के साथ यहाँ पर custom आपको tech के साथ मिलता है Royal Enfield की branding मिल जाती है इसकी जो cushion है जो form है वो काफी soft है यहाँ पर आपको थोड़ी सी matte finish मिल जाती है और इसकी कीमत है 4250 रुपे जी हाँ अगर आप इसको install कराते हैं बाइक में अलग से लगवाते हैं तो 42550 रुपे आपको देने पड़ेंगे यह इसकी seat है जो आपको बाइक के साथ में मिलती है अगर आप इसको इस तरह से लगवा देते हैं तो कुछ इस तरह का यहाँ पर आपको view देखने को मिलता है बाइक काफी ज़्यादा premium लगती है अगर आप इसमें backrest pad लगवाते हैं और आप नीचे दिवे नंबर पर कॉल करके और भी ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं